हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jeet technical education में। फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि BHU entrance 2020 को लेकर कि यूईटी और पीईटी का यानी कि अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट का रिजल्ट कब तक जारी किया जा सकता है। साथ ही जो सेकेंड फेज में एग्जाम हुआ है जो कि 9 सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक जो है एग्जाम कंडक्ट करवाया गया, तो इसकी जो आंसर की है कब तक आएगी और जो यूईटी पीईटी का काउंसलिंग है वो कब से स्टार्ट होगा। तो मैं पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। साथ ही मेरे चैनल को अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आपका यानी कि फर्स्ट फेज का रिजल्ट और जो है सेकंड फेज की आंसर की आएगी तो आपको BHU online की ऑफिशियल साइट पे इसका ऑफिशियली अपडेट दे दिया जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे जो आंसर की अभी जारी की गई है प्रोविजनल आंसर की यूईटी पीईटी 2020, तो ये जो आंसर की जारी की गई है फर्स्ट फेज के एग्जाम का है, जो कि 24 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक जो एग्जाम हुआ था उसकी आंसर की जारी कर दी गई थी, जो कि सारे स्टूडेंट अपने मार्क्स भी देख चुके हैं।
अभी यहाँ पे देख
बाकी चैलेंज के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया था कि 12 सितंबर तक जो है 4 बजे तक जिन भी कैंडिडेट को अगर चैलेंज करना है वो यहाँ से कर सकते हैं। बाकी अब रही बात अगर आप रैंक की, तो रैंक जो है आपका जब रिजल्ट रिलीज किया जाएगा उसके बाद ही आपको अपनी रैंक का पता चल पाएगा कि आपका रैंक जो है कितना है। अब हम बात करते हैं कि रिजल्ट कब तक जारी सकते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते किया जाए।
ये अमर उजाला का न्यूज़पेपर है जो कि कल का न्यूज़पेपर नहीं, 18 सितंबर 2020 का न्यूज़पेपर है, जिसमें कि यूईटी पीईटी रिजल्ट साथ ही सेकेंड फेज की आंसर की कब तक आएगी और आपकी काउंसलिंग कब तक स्टार्ट होगी, इन सभी सवालों के जवाब आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, आपको बताया गया है कि बीएचयू में दाखिले के लिए चल रही प्रवेश परीक्षा का अंतिम पेपर जो है शुक्रवार को कराया जाएगा। ऑनलाइन होने वाली शास्त्रीय ऑनर्स की परीक्षा के बाद माना जा रहा है कि इसी महीने अंतिम सप्ताह तक प्रवेश परीक्षाओं के परिणाम जो है जारी हो सकते हैं। तो इन्होंने एक संभावना जताई है कि जो लास्ट पेपर है जो कि 18 सितंबर 2020 को है वो शास्त्रीय ऑनर्स का पेपर है। इसका पेपर होने के बाद में बताया जा रहा है कि इसी माह यानी कि सितंबर माह के लास्ट यानी कि वीक तक, लास्ट सप्ताह तक, अंतिम सप्ताह तक आपके जो परिणाम है वो घोषित हो सकते हैं। फिर उन्होंने बताया है कि अक्टूबर के दूसरे सप्ताह से जो काउंसलिंग है वो भी स्टार्ट हो सकती है। उसके बाद आप नीचे जाते हैं तो यहाँ पे बताया गया है कि विश्वविद्यालय में विश्वविद्यालय में 24 से 31 अगस्त तक पहले चरण की परीक्षा के बाद दूसरे चरण में भी 9 से 18 सितंबर तक की परीक्षा कार्यक्रम जारी किया गया था। इसमें बाकी सभी परीक्षाएं तो हो चुकी हैं, अब शुक्रवार को केवल शास्त्री की परीक्षा बची है, यानी कि जो कल परीक्षा हो गई जिसमें कि शास्त्री ऑनर्स की परीक्षा थी, इसमें जो है टोटल 755 जो है अभ्यर्थी पंजीकृत थे। बृहस्पतिवार को परीक्षा संबंधी सभी तैयारियां जो है पूरी कर ली गई हैं। अगले सप्ताह तक यहाँ पे बताया गया है कि अगले सप्ताह तक दूसरे चरण की, यानी कि जो सेकेंड फेज में आपका एग्जाम हुआ था, की प्रवेश परीक्षा की जो आंसर की है वो जारी होने के साथ साथ इस महीने के अंतिम सप्ताह में प्रवेश परीक्षाओं के परिणाम जो है जारी हो सकते हैं। तो यहाँ पे यही चीज़ बताया गया है कि जो आपका रिजल्ट है, यानी कि फर्स्ट फेज का जो रिजल्ट है वो सितंबर के लास्ट वीक तक जो है आ सकता है। साथ ही जो सेकंड फेज में जो एग्ज़ाम हुआ है 9 से लेकर 18 सितंबर तक, जो कि अभी हाल में ही एग्ज़ाम हुआ, तो उसकी जो आंसर की है वो भी जो है अगले यानी कि नेक्स्ट वीक में आ सकती है। बाकी जो सेकेंड वीक यानी कि सेकेंड फेज का जो रिजल्ट है वो अक्टूबर के लगभग फर्स्ट जो है वीक में आपका जो है उसका भी रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। और बताया गया है कि अक्टूबर के दूसरे सप्ताह से, यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है कि अक्टूबर के दूसरे सप्ताह से आपकी जो काउंसलिंग है वो भी स्टार्ट हो सकती है। अब मैं ये नहीं बता सकता कि आपकी काउंसलिंग जो है इस बार ऑफलाइन कराई जाएगी या ऑनलाइन कराई जाएगी। अगर ऑफलाइन काउंसलिंग होती है तो आपकी जो है एडमिट कार्ड वगैरह भी फर्स्ट जो है वीक से आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो I hope ये जानकारी आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी, और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। Thank you.